Hello everyone, welcome to Study Tube. इस वीडियो में हम लोग इस सीरीज का पार्ट 34 देखेंगे। पार्ट 33 तक हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। इस सीरीज में हम लोग सामान्य विज्ञान के उन सारे सवालों का रिवीजन कर रहे हैं जो पूछे गए थे railway group d 2018 में। हम लोग इस पूरे सीरीज में अब तक कवर कर चुके हैं 1125 सवाल। आज हम लोग इससे आगे बढ़ेंगे। एक वस्तु ऊर्ध्वाधर स्थिति में फर्श पर यू वेग से टकराती है और उसी वेग से पुनः वापस उछल जाती है। चाल में होने वाला परिवर्तन ज्ञात कीजिए। यू से टकराती है और यू से ही उछल जाती है, तो चाल में तो परिवर्तन हुआ ही नहीं, तो आंसर सी हो जाएगा। यू से टकराती है और यू से ही उछल जाती है, तो चाल में परिवर्तन कहाँ हुआ, इसीलिए आंसर जीरो। किसी वस्तु का प्रतिबिंब उसके वास्तविक आकार का, वास्तविक आकार का यानी कि सेम साइज का, सेम साइज का प्राप्त करने के लिए वस्तु को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखा जाना चाहिए। उत्तल लेंस में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, हमेशा वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनता है। एक केस है जहाँ पर आभासी और सीधा बनता है, वो है वस्तु जब F1 और प्रकाशिक केंद्र के बीच में हो। इस केस में क्या है, सेम साइज का बनेगा प्रतिबिंब, सेम साइज का बनेगा और वास्तविक तो उल, और वास्तविक उल्टा तो होगा ही। तो ऐसा होगा जब टू एफ वन पर रखा जाएगा। जब वस्तु को टू एफ वन पर रखा जाएगा तो प्रतिबिंब बनेगा टू एफ टू पर, और ये होगा सेम साइज का, वास्तविक होगा, उल्टा होगा। मिट्टी के बर्तन में रखा जल गर्मियों में भी डैश के कारण ठंडा रहता है। गर्मियों के टाइम में कुछ लोग होते हैं जो घड़े में पानी को रखते हैं, जो घड़े में पानी को रखते हैं तो घड़े के ऊपर क्या होते हैं, छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जहाँ से पानी का वाष्पीकरण होता है, यानी कि इवेपोरेशन होता है। तो वाष्पीकरण के कारण जो है शीतलता आती है, ठंडक महसूस होती है। आपके बॉडी से जब पसीने का वाष्पीकरण होता है, जैसे आपके बॉडी पे पसीना है, आप पंखे के नीचे आ जाओ तो वहाँ पर क्या होता है, वाष्पीकरण की जो प्रक्रिया है, वाष्पीकरण की जो दर है, ये बढ़ जाती है। यानी तेज़ी से क्या हो रहा है, आपका जो पसीना है वो वाष्पीकृत हो रहा है, जिसके कारण आपको ठंडक महसूस होती है। तो जहाँ जहाँ वाष्पीकरण होगा वहाँ वहाँ ठंडक महसूस होती है, यानी जिस सतह से वाष्पीकरण होता है वो सतह ठंडी हो जाती है। डैश धातु का क्षय नहीं होता है, डैश धातु का क्षय नहीं होता है, यह है प्लेटिनम। प्लेटिनम ये बहुत ही कम रिएक्टिव है, इसकी क्रियाशीलता जो है न्यूनतम आप बोल सकते हो, बहुत ही कम होती है। ये इतनी आसानी से ऑक्सीजन के साथ, किसी मॉइस्चर के साथ, किसी दूसरे तत्व के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, इसीलिए इसका क्षय नहीं होता है।
निम्नलिखित में से कौन सही है? जब किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंका जाता है तो किसी भी स्थिति में उसकी गति, चाहे वह ऊपर की ओर जा रहा है या नीचे की ओर आ रहा हो, एक समान होती है। जब हम किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंकते हैं तो उसकी जो गति है वो लगातार घटती है। जब हम किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंकते हैं तो उस पर गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर काम कर रहा है, यानी बल जो है उसको रोक रहा है ऊपर जाने से। तो जैसे जैसे वस्तु ऊपर की ओर जाती है उसकी गति घटती है, तभी तो एक हाइट पर जाने के बाद वस्तु रुक जाती है। सोचो अगर जो गति है वो अगर कम नहीं होती तो जो गेंद है या फिर जो भी वस्तु हम ऊपर फेंक रहे हैं वो ऊपर ही जाती रहती। अगर हम इसके ठीक उल्टा ले ले, अगर वस्तु ऊपर से नीचे की ओर आ रही है तो लगातार उसकी स्पीड बढ़ती है, लगातार उसकी स्पीड जो है बढ़ती है और ज़मीन से टकराने से ठीक पहले उसकी जो स्पीड है वो मैक्सिमम होती है। तो यहाँ लिखा है एक समान होती है, जो कि गलत हो जाएगा, ये सही नहीं है। किसी भी वस्तु का भार शून्य नहीं हो सकता। भार बराबर हमारा होता है W बराबर एम जी। जी का मान अगर जीरो हो जाए, क्योंकि जी का मान जीरो हो सकता है, अगर हम पृथ्वी के केंद्र पर चले जाएं तो जी का मान शून्य हो जाएगा। जी का मान अगर शून्य हो गया तो भार शून्य हो जाएगा। द्रव्यमान तो शून्य नहीं होगा, द्रव्यमान तो वस्तु का कुछ ना कुछ होता ही है। जी का मान अगर जीरो हो जाए तो भार भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जहां जहां जी का वैल्यू जीरो वहां वहां भार भी जीरो, तो ये पॉसिबल है। तो किसी भी वस्तु का भार शून्य नहीं हो सकता, ये भी कहना गलत हो जाएगा। हमारा आंसर ए और बी दोनों गलत है। कौन से समूह में शामिल तत्व रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन है, यानी कि कलरलेस है, ऑर्डरलेस है, टेस्टलेस है, और ये सारे क्या है, गैस है। क्षारीय धातु समूह, समूह एक के तत्व को हम लोग क्षारीय धातु बोलते हैं। सारे के सारे धातु हैं, सारे के सारे ठोस हैं, गैस तो है ही नहीं इसमें। भू क्षारीय धातु यानी कि समूह दो का तत्व क्षारीय मृदा धातु जिसे बोलते हैं, सारे के सारे धातु हैं, ठोस हैं, गैस नहीं है। हैलोजन समूह में जो कि हमारा ग्रुप नंबर सत्रह है, इसमें आपको ब्रोमीन मिलेगा, एकमात्र अधातु जो कि कमरे का तापमान पर द्रव अवस्था में होता है। आयोडीन ठोस अवस्था में होता है, आयोडीन ये अधातु है लेकिन धातु जैसी इसमें चमक होती है। इसके अलावा क्लोरीन है, फ्लोरीन है, ये दोनों गैसेस स्टेट में होते हैं, गैस के रूप में होते हैं। तो ये भी हमारा नहीं होगा क्योंकि सारे के सारे क्या है, गैस है, लेकिन इसमें समूह सत्रह में तो ठोस भी है, द्रव भी है और गैस भी है। शून्य समूह हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि ग्रुप नंबर अठारह। इसमें जो तत्व हैं वो रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन गैस है। लार में डैश एंजाइम होता है, जो सलाइवा होता है हमारे बकल कैविटी में, मुख गुहा में, इसमें दो तरह के एंजाइम होते हैं। एक तो होता है सलाइवरी एमाइलेज सलाइवरी एमाइलेज और एक होता है लाइसोजाइम, लाइसोजाइम। तो हमारा आंसर यहाँ पर एमाइलेज हो जाएगा, सलाइवरी एमाइलेज, सी हमारा राइट आंसर। लाइसोजाइम का काम होता है बैक्टीरिया को किल करना, ठीक है, बैक्टीरिया को किल करना, जो भी हम चबा रहे हैं खाना उसमें अगर बैक्टीरिया है तो उसको मारना। और सलाइवरी एमाइलेज का काम होता है स्टार्च को, जो कि एक पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है, इसको माल्टोज में तोड़ना, माल्टोज में तोड़ना। माल्टोज ये एक डाइसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। समुद्र जल में ध्वनि की गति डैश होती है। समुद्र जल में ध्वनि की गति होती है 1531 मीटर प्रति सेकंड और चौदह सौ अंठानवे मीटर प्रति सेकंड ये है आसुत जल में, आसुत जल में। हमारा आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। सल्फर की परमाणुकता क्या है? तो पिछले ही किसी वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि जो सल्फर होता है ये एस एट के फॉर्म में स्टेबल होता है, तो इसकी जो परमाणुकता है वो है आठ। तो यहाँ पर आंसर हमारा ए हो जाएगा, बहुपरमाणुक। और फास्फोरस पी फोर के रूप में स्टेबल होता है, तो फास्फोरस की परमाणुकता फोर। इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट्स के लिए विशेष रूप से प्रयोग होने वाली धातु का नाम क्या है? टंगस्टन है। टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट जो होता है ये 3380 डिग्री सेल्सियस होता है। निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा गतिज ऊर्जा है? तो गति के कारण जो ऊर्जा होती है उसे हम गतिज ऊर्जा बोलते हैं। बंदूक से निकली गोली के पास गति है, गतिज ऊर्जा है। रेलवे इंजन के पास गति है, गतिज ऊर्जा है। और पेंडुलम के पास गति है, गतिज ऊर्जा है। तो डी हमारा राइट आंसर। इनमें से कौन सा मनुष्यों में पुरुष प्रजनन तंत्र का पुरुष प्रजनन तंत्र का एक हिस्सा है? ये हो जाएगा शुक्रवाहिका, वास डिफरेंस हम जिसे बोलते हैं। बाकी ये तीनों हिस्से हैं हिस्से हैं प्रजनन तंत्र के आ, फीमेल के अंदर, मादा के अंदर। वह ठोस पदार्थ जिसका नाम जिसका सामान्य नाम शुष्क बर्फ है, यानी कि ड्राई आइस है, ड्राई आइस है, ये होता है सॉलिड CO2, solid CO2। यहाँ ठोस लिख करके दिया हुआ है CO2। Carbon monoxide ये पॉइजनस गैस है, जहरीली गैस है। औसत शक्ति निम्न में से किसके बराबर होती है? एवरेज पावर निम्न में से किसके बराबर होती है? तो शक्ति बराबर वर्क अपॉन में टाइम, या फिर बोल दो एनर्जी अपॉन में टाइम, किया गया कार्य बट्टे में समय, या फिर ऊर्जा का स्थानांतरण बट्टे में समय। तो कुल प्रयुक्त ऊर्जा बट्टे में कुल समय। यदि कोई मृत कीट यदि कोई मृत कीट गर्म मिट्टी में फंस जाए तो यह जल्दी अपघटित नहीं होगा। जो भी कार्बनिक पदार्थ से बना हुआ पार्ट होता है, भाग होता है, उसका तो अपघटन हो जाता है, लेकिन जो अकार्बनिक पदार्थ से बना हुआ पार्ट होता है उसका इतनी आसानी से अपघटन नहीं होता है और मिट्टी अंततः कठोर हो जाएगी।
तथा कीट के शरीर के अंगों की छाप बनी रहेगी, इस निशान को क्या कहा जाता है? इस निशान को क्या कहा जाता है? जीवाश्म कहा जाता है। सी हमारा राइट आंसर, फॉसिल कहा जाता है। डैश पॉलीमर का उपयोग फर्श की टाइल बनाने में किया जाता है। डैश पॉलीमर का उपयोग फर्श की टाइल बनाने में किया जाता है। यह है पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड। ये जो आप पेन देख रहे हो, इस पेन में खाना को पकाते समय इसमें आप तेल डालो, मसाले डालो, कुछ भी डालो तो ये चिपकते नहीं हैं इस सरफेस के साथ, क्योंकि इस पर टेफ्लॉन की कोटिंग है। ठीक है, टेफ्लॉन की कोटिंग है। टेफ्लॉन की कोटिंग कर देने से क्या होता है, ये जो सरफेस है ये नॉन स्टिकी हो जाता है, नॉन स्टिकी हो जाता है। धातुओं के ऑक्साइड जैसी अशुद्ध युक्त धातुओं के शुद्धिकरण के लिए कौन सी प्रक्रिया प्रयुक्त की जाती है? यानी धातु है, धातु है और इस धातु में अशुद्धि है ऑक्साइड के रूप में, धातु है इसमें इम्प्योरिटी है यानी कि अशुद्धि है वो भी ऑक्साइड के रूप में। इसी को ऐसे लिखा गया है कि धातु के ऑक्साइड जैसी अशुद्धियुक्त धातुओं के, यानी धातु है जिसमें कि धातु के ऑक्साइड के रूप में क्या है, अशुद्धि है, तो इसको शुद्धिकरण करना है, यानी उस धातु को प्यूरिफाई करना है, इसके लिए प्रयुक्त की जाती है प्रक्रिया पोलिंग, पोलिंग। और इस मेथड का इस्तेमाल होता है खास करके टिन में और कॉपर में, यानी कॉपर को प्यूरिफाई करने के लिए और टिन को प्यूरिफाई करने के लिए पोलिंग का इस्तेमाल होता है। एक बस का ओडोमीटर एक यात्रा की शुरुआत में 3000 किलोमीटर और यात्रा के अंत में 3600 किलोमीटर रिंग रीडिंग प्रदर्शित करता है। यदि यात्रा में कुल 8 घंटे का समय लगा था तो बस की औसत गति डैश है। ओडोमीटर से डिस्टेंस मापते हैं, ओडोमीटर से डिस्टेंस मापते हैं तो जब बस स्टार्ट होती है, जब बस स्टार्ट होती है तब रीडिंग दिखा रहा था कि 3000 किलोमीटर ये बस जो है पहले से चल चुकी है। बस चलना स्टार्ट कर दी और फाइनली जाकर के बस कहीं पर रुकती है, वहाँ पर इस रीडिंग को देखा जाता है तो 3600 किलोमीटर दिखा रहा होता है, यानी बस जो है एक्चुअल में कितनी चली है, 600 किलोमीटर, 600 किलोमीटर चली है। हमसे औसत चाल पूछा गया है, औसत गति पूछा गया है, तो स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम, टोटल टाइम 8 घंटे लगे हैं तो 75 किलोमीटर पर आवर। सी हमारा राइट आंसर। जैव विकास, जैव विकास को डैश के तौर पर परिभाषित किया गया है। ये हो जाएगा प्राकृतिक चयन, नेचुरल सिलेक्शन। किसने दिया था? डार्विन ने। नेचुरल सिलेक्शन किसने दिया था? डार्विन ने दिया था। इनके अनुसार, इस नेचुरल सिलेक्शन के अनुसार, प्राकृतिक चयन के अनुसार जो नेचर है उस जीव को सेलेक्ट कर लेता है जो वातावरण में रहने के लिए सबसे ज़्यादा फिट है, और बाकी सारे जो है धीरे-धीरे नष्ट हो जाते हैं। उपार्जित गुणों की वंशागति, इसके, इसका मतलब ये हुआ कि जीव अपने जीवन काल में जो भी लक्षण प्राप्त करते हैं वो अगले जनरेशन में ट्रांसफर हो जाएगा। इसे बोलते हैं उपार्जित गुणों की वंशागति। उपार्जित गुण यानी कि जीवन काल में, अपने पूरे जीवन काल में जीव जो है, जो जिन लक्षणों को, जिन गुणों को प्राप्त किया है उसे हम बोलते हैं उपार्जित गुण। और लमार्क के अनुसार, क्योंकि ये बातें जो है लमार्क के द्वारा कही गई थी, लमार्क के अनुसार ये जो उपार्जित गुण होते हैं ये एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफर हो जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। तो लमार्क का ये जो कहना था इसका जैव विकास में कोई योगदान नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य असत्य है? निम्नलिखित प्रतिवर्ती अभिक्रिया का एक उदाहरण है। प्रतिवर्ती अभिक्रिया यानी कि रिवर्सिबल, रिवर्सिबल रिएक्शन। तो देखो ये नाइट्रोजन हाइड्रोजन से अमोनिया का निर्माण हो रहा है। देखो जब भी आपको ये वाला साइन दिखे ऐसे, समझ जाना कि रिवर्सिबल रिएक्शन है। इसमें ये जो दिखा रहा है इसका मतलब ये हुआ कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन से, यानी ये जो अभिकारक है इससे ये उत्पाद का निर्माण हो रहा है, और फिर ये जो दिखा रहा है इसका मतलब ये हुआ कि उत्पाद जो है अभिकारक में, अभिकारक में भी बदल रहा है। तो ये होता है रिवर्सिबल रिएक्शन, यानी अभिकारक उत्पाद में, उत्पाद अभिकारक में एक साथ कन्वर्ट होते हैं। जो अभिकारक है ये उत्पाद में और ये उत्पाद अभिकारक में, ये दोनों एक साथ कन्वर्ट हो रहे हैं, तो ये सही है। निम्नलिखित ऊष्मीय अपघटन का एक उदाहरण है कैल्शियम कार्बोनेट का कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में टूटना। ये ऊष्मीय अपघटन बोल दो या फिर तापीय अपघटन बोल दो, तापीय अपघटन या फिर ऊष्मीय अपघटन बोल दो, क्योंकि यहाँ पर ऊष्मा चाहिए होता है। तो ये भी सही है। ए और बी दोनों सही है, ए और बी दोनों सही है। पानी के पांच अणुओं का द्रव्यमान क्या है? पानी के पांच अणुओं का द्रव्यमान क्या है? पानी का जो सूत्र होता है वो एच टू ओ होता है। इसका आणविक द्रव्यमान होता क्या है? अट्ठारह ग्राम होता, सॉरी अट्ठारह होता है, ग्राम में नहीं। आणविक द्रव्यमान बोले तो अट्ठारह, सिंपली अट्ठारह। तो एक अणु का द्रव्यमान अट्ठारह है, पांच अणुओं का पूछा है तो अट्ठारह गुने में पाँच बोल देंगे, नब्बे हो जाएगा हमारा आंसर। अगर एक मोल का पूछता तो क्या बोलते हैं हम? एक मोल का पूछता तो हम क्या बोलते हैं? इसी अठारह में क्या करेंगे? ग्राम लगा देंगे। और एक मोल का जो द्रव्यमान होता है उसी को मोलर द्रव्यमान बोलते हैं, मोलर मास बोलते हैं। डैश में ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों होते हैं, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होते हैं रिडॉक्स रिएक्शन के अंदर। लैक्टिक अम्ल डैश में सबसे तेजी से ग्लाइकोजन में परिवर्तित होता है। जरूरत से ज़्यादा एक्सरसाइज करने पर, जरूरत से ज़्यादा व्यायाम करने पर, एक्सरसाइज करने पर जो मसल्स होते हैं वो थक जाते हैं, आपको थकान महसूस होती है, किस अम्ल के कारण एग्जाम में पूछा जाता है, तो आंसर आपका लैक्टिक अम्ल हो जाएगा।
जो ग्लूकोज होता है, ऐसे तो ये एटीपी के रूप में टूटता है, यानी कि यहाँ से हमें एनर्जी मिलती है, बाई प्रोडक्ट के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण होता है। लेकिन जब आप ज़्यादा एक्सरसाइज करते हो तो वहाँ पर क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ये वाला जो प्रोडक्ट है इसको प्राप्त करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए भरपूर मात्रा में। अगर आप ज़्यादा एक्सरसाइज करते हो तो हमारा बॉडी जो है उतने ऑक्सीजन को कंज्यूम नहीं कर पाता है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिसके कारण ये जो ग्लूकोज है ये प्रोडक्ट ना बना करके लैक्टिक एसिड बना लेगा। जो हमारी कोशिका है इसके अंदर ये लैक्टिक एसिड का निर्माण हो जाएगा, जिसके कारण जो है मसल थक जाते हैं, आपको थकान महसूस होती है। इसी लैक्टिक एसिड को लीवर क्या करता है, क्योंकि लैक्टिक एसिड है थकान महसूस होगा, तो इसी लैक्टिक एसिड को ये लीवर क्या करेगा, इसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देगा, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देगा, जिसे एनिमल स्टार्च कहा जाता है। यकृत हमारा राइट आंसर हो जाएगा। वैसे लीवर के अंदर एक यूरिया साइकिल भी चलता है, यूरिया साइकिल भी चलता है, जिसमें कि जो अमोनिया होता है इसको कन्वर्ट किया जाता है यूरिया के अंदर, क्योंकि अमोनिया हाईली टॉक्सिक होता है, इसीलिए इसको यूरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है और ये यूरिया हमारे यूरिन के जरिए बाहर आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरोधक एक ऊष्मा संवेदनशील प्रतिरोधक के रूप में जाना जाता है? जाना जाता है, यानी कि प्रतिरोधक है, रजिस्टर है, जो कि टेम्परेचर को लेकर के या फिर बोल दो हीट को लेकर के काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है। ये है थर्मिस्टर। नाम से ही क्लियर है, थर्मिस्टर। जब भी वर्ड आता है थर्मा, थर्मल, इस तरह का, इसका मतलब तापमान होता है, और रजिस्टर से यहाँ पर लिया गया है रिस्टर, थर्मल रजिस्टर, इसी से बना हुआ है थर्मिस्टर, इसी से थर्मिस्टर बना हुआ है, यानी कि जो रजिस्टर है ये तापमान को लेकर के, थर्मल यानी कि टेम्परेचर, इसको लेकर के सेंसिटिव है। अच्छी तरह से विभेदित, अच्छी तरह से विभेदित, विभेदित होना चाहिए यहाँ पर, प्रजनन ऊतकों के साथ पौधे जो अंततः बीज बनाते हैं वह कहलाते हैं। जो बीज नहीं बनाते हैं उसे हम क्रिप्टोगैम बोलते हैं, और जो बीज बनाते हैं उसे हम फेनरोगैम बोलते हैं। हमारा आंसर यहाँ पर फेनरोगैम हो जाएगा। देखिए यहाँ पर थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा में एम्ब्रियो पाए जाते हैं जिन्हें स्पोर कहते हैं। इन तीन समूह के पौधों में, यानी कि थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा के पौधों में जो जननांग होते हैं, जो जनन अंग होते हैं, वो अप्रत्यक्ष होते हैं, छुपे हुए होते हैं। इनमें बीज उत्पन्न करने की क्षमता नहीं होती है, इसे हम क्रिप्टोगैम कह, कहते हैं, ये क्रिप्टोगैम कहलाते हैं। वहीं दूसरी ओर पौधे जिनमें जनन ऊतक जो है पूर्ण विकसित और विभेदित होते हैं, यही लाइन आपको यहाँ पर दिया हुआ है, तथा जनन प्रक्रिया के बाद बीज उत्पन्न करते हैं, फेनरोगैम कहलाते हैं। ये हमारा पार्ट 33 था। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.